सो राधे राधे फैमिली तो आज मैं इतने दिनों बाद आई तो सबसे पहले मैं सॉरी बोल रही हूँ। गाइस क्या करूँ यार लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स चल रही है। तो जिस वजह से ना वीडियो में शॉर्ट तो जैसा आप लोग को पता है कि फुल आता है तो मैं लाइव और लॉन्ग वीडियो नहीं ले पा रही थी तो उसके लिए ना मैं सॉरी बोलना चाहूँगी। मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगी और मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि डेली बेसिस पे आपको अब से फुल वीडियो भी मिलेगा और I promise to you and myself okay तो आज मैं बनाने जा रही थी bhindi ki sabji तो I hope आप लोगों को अच्छा लगेगा। इतने दिनों बाद आई हूँ, क्योंकि आप लोग चैनल पे एक तो रिस्पॉन्स नहीं दिखाते हो, एक ये मेन रीज़न है मेरे फुल वीडियो ना लाने का, क्योंकि आप लोग प्यार तो दिखाते नहीं हो। मैं सोचती हूँ कि छोड़ो यार शॉर्ट वीडियो डाल देते हैं। कभी कभी इंसान ना वो काम करते करते खुद ही डीमोटिवेट हो जाता है, जब आप लोग हमें प्यार ना दो, उस चैनल पर रिस्पॉन्स ना दो, जो कि डेली बेसिस पे हम वीडियो ला रहे हैं। फिर भी आप लोग अगर प्यार नहीं देते ना तो एक वक्त ऐसा आता है इंसान कितना भी मेहनती हो ना डीमोटिवेट हो ही जाता है। तो यही एक मेन रीज़न, सबसे बड़ा रीज़न था। तो देख सकते हो यहाँ पे bhindi जो हमने लिया है उसको अच्छे से धुल लिया है और उसको कट कर लेंगे। तो सबसे पहले हम सारे bhindi को कट करके एक कढ़ाई में ऑयल डालेंगे और फ्राई कर लेंगे। I know आप लोगों को, ओ यार ये रेसिपी आप लोगों को आता होगा, बट मैंने आप लोगों के साथ ये शेयर किया क्योंकि आज ये बन रहा था घर पे, तो मैंने सोचा कि चलो इस वीडियो से लॉन्ग वीडियो की आज से शुरुआत करते हैं और डेली बेसिस पे हम आपको ला के वीडियो देंगे। लेकिन आप लोगों से मुझे एक बात कहना है कि आप लोग भी इस चैनल को जितना जल्दी टेन के करवाओ और ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्स दिखाओ, जिससे हम भी थोड़ा सा मोटिवेट हो और ज़्यादा ज़्यादा काम करें। गाइज आप लोग ना, आप लोग खुद ही देखियो यार, इतना मेहनत करती हूँ दिन के मैं सत्रह अठारह घंटे काम करती हूँ। एक चैनल नहीं है जैसा आप लोगों को मैंने बहुत सारी वीडियो में बता रखा है, पर आप लोग प्यार क्यों नहीं दिखा रहे हो मुझे समझ नहीं आ रहा। अगर वीडियो में कुछ कमी है तो आप लोग बताइए, मैं उसमें इम्प्रूवमेंट ज़रूर से ज़रूर करूँगी, ठीक है, उसमें कोई कमी नहीं होगी। आप लोग जो जो हमें मिस्टेक बताएंगे वो वो हम ज़रूर उसे इग्नोर नहीं करेंगे, इम्प्रूवमेंट करते रहेंगे। तो आप लोग कमी भी बताओ यार, क्या क्या है कि हमें क्या करना चाहिए, आप लोग को कैसा पसंद है, वीडियो कैसा लगे, वो सब बताओगे ना तभी हमें पता चलेगा। तो बस यही बात है। और मैं तो आप लोगों से कहती हूँ कि आप लोग हमारे चैनल पर प्लीज़ प्लीज़ रिस्पॉन्स दिखाएं ज़्यादा से ज़्यादा, तभी हमें मज़ा आएगी अपनी कंटेंट बनाने में, रेसिपी ज़्यादा से ज़्यादा लाने में। और आप लोग नहीं दिखाते हो तभी मैं डीमोटिवेट हो जाती हूँ कि चलो शॉर्ट डाल देते हैं, आप लोग रिस्पॉन्स तो दिखाते नहीं हो। This is a big reason of this situation. तो अभी देख सकते हो आप लोग आ, सारे हमारे जो भी भिंडीज़ हैं उनको हमने क्या क्या फ्राई कर लिया है और एक बर्तन में हम निकाल लेंगे, ठीक है। तो आप लोग हमारे जो हमारा इंस्टाग्राम आईडी है उसे जाके फॉलो कर सकते हो। स्क्रीन पे आपको दिख रहा है Chef girls हाइफन वन जो है हमारे चैनल का नाम है, तो आप इसे इंस्टाग्राम पे सर्च करके आप लोग जाके फॉलो कर सकते हो। उस पर आपको डेली अमेजिंग अमेजिंग स्टोरी भी मिलती है, पोस्ट मिलता है और रील्स भी मिलती है और हम लाइव भी आते हैं, जिससे आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्ट कर पाओगे। मौज, फेसबुक, हर जगह हम वीडियो डालते हैं, तो आप लोग हमारे हर प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हो। हमारा देख सकते हो इधर हमारा भिंडी अच्छे से फ्राई हो चुका है। फ्राई हो चुका है तो फिर क्या किया, उसी कढ़ाई में हमने थोड़ा और ऑयल डाला, उसमें जीरा तेज़पत्ता डाल के, मीन्स खड़े मसाले में आते हैं ना ये सब, और सूखी मिर्च, इनको हम थोड़ी देर तक भून लेंगे, ठीक है। जब तक चटकती नहीं है तब तक हम आगे आगे का प्रोसेस नहीं करेंगे, ठीक है। जैसा बता रही सेम वही प्रोसेस करना है, नो आप लोगों को पता होगा, बट फिर भी अगर मैं कुछ भी घर पे बनाती हूँ तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, because you are my family, तो फ़र्ज़ तो मेरा बनता है, ठीक है। फिर यहाँ पे प्याज टमाटर हमने कट कर रखा था, वो भी हम इसमें डाल देंगे और इसको भूनेंगे। सबसे पहले हम प्याज डालेंगे and then tomatoes. I know कि आप लोग तो मेरे वीडियोस देखते हो, लाइक कमेंट शेयर नहीं करते हो। अगर लाइक कमेंट शेयर करोगे, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करोगे तो हमारे वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्स आएगी, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल के बारे में पता चलेगा लोगों को और फिर हमें भी रिस्पॉन्स मिलेगा, आप लोगों को भी डेली कंटेंट देखने को मिलेगा। तो प्लीज़ आप लोग इतनी हेल्प कर सकते हैं, अगर हम इतनी मेहनत कर रहे हैं तो बदले में आप इतना तो हमारे लिए कर ही सकते हो, ठीक है। तो अभी देख सकते हो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है, ठीक है। तो फिर हम इसको दो मिनट तक पकाएंगे। ये रेसिपी बेसिकली मेरी बहन बना रही है और मैं शूट कर रही हूँ और रिकॉर्डिंग भी मैं ही कर रही हूँ। तो इस चैनल का ऑनर तो मैं और मेरी बहन है, मीन्स कह सकते हो आप लोग, दो लोग हम इस चैनल को मिलकर चलाते हैं। लहसुन अदरक जीरा का पेस्ट हमने बना दिया है, आप लोग देख सकते हो। उसमें मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर, ठीक है, और फिर धनिया पाउडर मैंने इसमें ऐड किया हुआ है। बहुत ही इजी रेसिपी है, थोड़ा वक्त लग सकता है, ये वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है, आप लोग देखोगे तो मज़ा ज़रूर आएगा, ठीक है। और उसमें मैंने डाला हल्दी पाउडर, एमडीएच का गरम मसाला भी मैंने इसमें डाल दिया है। आप लोग जैसे जैसे मसाले जितना आपको खाना पसंद हो उस अकॉर्डिंग आप लोग एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। हम जो जो बेसिकली हर सब्जी में डालते हैं वही डाल रहे हैं, ठीक है। ये मसाला हमने डालने के बाद आप लोग बताना कि आप लोग कौन कौन से मसाले और ज़्यादा, मतलब बहुत सारे टाइप के बाज़ार में मसाले हैं, वो आप लोग क्या क्या यूज़ करते हो वो आप अपनी तरफ से एडजस्ट कर लेना, ठीक है। तो अभी देख सकते हो हम इसमें थोड़ा डालेंगे पानी। तो पानी डालने के बाद हम इसको करेंगे मिक्स मिक्स, ठीक है। तो आप चाहो तो उसके अंदर डायरेक्ट मसाले डाल दोगे, लेकिन हम पेस्ट बना के उसी में डाल देते हैं तो ये ज़्यादा अच्छा लगता है हमें। हम इस तरह का बनाते हैं, सबका अपना अपना तरीका होता है, आपका अपना तरीका होगा, आप अपने तरफ से मसाले जैसे डालते हो, पहले डाल दो या फिर उस पेस्ट में डाल दो, वो आपका अपनी मर्जी है, ठीक है। सबका अपना अपना तरीका होता है बनाने का सब्जी, बस प्रोसेस वही होता है, थोड़ा तरीका इधर से उधर होता है, ओके। जैसे कि हम मैथ में कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ना, तरीका अलग अलग होता है, लेकिन एट the end answer वही आना है, ठीक है, तो ही सवाल सही होगा। तो हमने जो भी पेस्ट बनाया है वो उसमें हम डाल देंगे, देख सकते हैं जैसे आप।
और इसको हमें लगभग 10-15 मिनट तक अच्छे से पका लेना है, जब तक कि ऑयल हमारा छोड़ने ना लगे, ठीक है। तो मुझे खाना पहले बनाने नहीं आता था, बट जब से मैंने वीडियो स्टार्ट किया ना, बहुत अच्छे से मैं खाना बनाना सीख गई हूँ। आप लोग को बताऊँ, बहुत सारी चीज़ें मैं सीख रही हूँ बनाना, तो ये बहुत ही एक बेनिफिट हुआ है मेरे लिए, क्योंकि मुझे एक चीज़ बनाने नहीं आता चाय के अलावा, लेकिन अब मैंने बहुत कुछ सीख लिया है। तो हमारा मसाला भून चुका है, जो भी हमने फ्राई किया था भिंडी को अच्छे से हम इसमें डालेंगे और फिर इसमें मसाले को मिक्स करेंगे और दो मिनट तक इसको हमें पकाना है अभी, फिर उसके अंदर हमें पानी भी ऐड करना है। तो आप लोग को इस वीडियो को फुल देखोगे तभी ज़्यादा इंटरेस्टिंग आने वाला है गाइज। तो वीडियो बनाने का मुझे एक बहुत ही अमेजिंग सा मतलब बेनिफिट मिला है, जिसका कि मुझे बनाने आ गए हैं रेसिपी, जो कि बहुत केक से लेकर मैं हर चीज़ अब बना सकती हूँ। तो आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करते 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 कब मेरे को समझ नहीं आया कि मैं इतना अच्छा अच्छा खाना बनाने लगी। मेरे घर वाले भी बोले कि हमें तुमसे उम्मीद नहीं थी कि तुम खाना भी बना सकती हो, बट हाँ रियली तुम बहुत अच्छा अच्छा खाना बना लेती हो। तो फाइनली मुझे बहुत ही अच्छा लगता है अब, और मेरा अब पैशन भी बन गया है कि खाना बनाना यार, ठीक है। तो देख सकते हैं अभी हमारा बिल्कुल सब्जी रेडी हो चुका है। तब हम दाल, यहाँ पे दाल सॉरी मैं यहाँ पे चावल और bhindi ki sabji रोटी के साथ सर्व किया। I hope अच्छा लगा तो लाइक।